नमस्कार, Easy Home Tips channel में आपका स्वागत है। मैं संतोष चौहान। जैसा कि सभी जानते हैं holi आने वाली है, इसी के अवसर पर मैं आपको मीठा स्नैक्स वो भी आटे से बनाना बता रही हूँ। ये बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। यहाँ पे मैंने 1 कप पानी लिया है और उसमें 1 कप चीनी डाल रही हूँ। 1 कप पानी 250 ml है और चीनी है वो 200 ग्राम है। चीनी को हमने केवल मेल्ट करना है, इसकी चाशनी नहीं बनानी है। तो जैसे ही चीनी मेल्ट हो जाएगी हम गैस बंद कर देंगे। तो गैस को हमने बंद कर दिया है। अब ये मैंने गेहूं का आटा लिया है, ये 4 कप है, ये 600 ग्राम के आसपास है। अब इसमें मिला रही हूँ मैं आधा कप तेल। तेल की जगह आप घी भी ले सकते हैं। ये 100 ml तेल है। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब ये आटे में जो ऑयल है वो अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है। अब इसकी मुट्ठी बना के दिखा रही हूँ। तो इतना ऑयल ज़रूरी होता है इसको खस्ता और क्रिस्पी बनाने के लिए। ये मैं सौंफ डाल रही हूँ इसमें। इसका सौंफ का टेस्ट अच्छा लगता है इसमें। 2 टेबलस्पून मैंने डाली है। आप अपनी पसंद के अनुसार 1 या 2 जितना डालना चाहें डाल सकते हैं। अब ये जो हमने शुगर सिरप बनाया था उससे मैं आटे को गूंद रही हूँ। ये ठंडा हो चुका है। गरम में मत गूंदिएगा, शुगर सिरप जब ठंडा हो जाए तभी इस्तेमाल कीजिएगा। खासकर ये बच्चों को बहुत पसंद आते हैं क्योंकि इनको एक बार बना के रख लो, ये कम से कम 1 महीने आसानी से चल जाते हैं, ख़राब नहीं होते। और टी टाइम के लिए ये बहुत ही अच्छा स्नैक्स है। जैसे थोड़ी सी भूख हमें लगती है तो थोड़ा सा हमने ये खा लिया, उसके बाद पानी पी लिया तो हमारी भूख शांत हो जाती है। हमने इसका जो डो बनाना है वो ना तो बहुत ज़्यादा टाइट होना चाहिए और ना ही सॉफ्ट। पूड़ी के आटे से हल्का सा सॉफ्ट होगा और गेहूं जो रोटी बनाते हैं हम, रोटी के आटे से थोड़ा सा टाइट होगा।
तो डो हमारा बनके तैयार है। अब हम इसको शेप देने के लिए इसको मैं एक बड़ा सा मैंने पीस लिया है आटे का और उसमें से मैं गोल आकार दे रही हूँ। आप अपनी पसंद से कोई भी शेप दे सकते हैं। जैसा वीडियो में देख रहे हैं इस तरह से आप इसको कीजिएगा। हल्के हाथ से प्रेस करके फिर हमने इसको हल्के हाथों से बेलना है। अब हमने ये बेल लिया इसको। अब ये कुकी कटर है, इससे मैं इसको शेप दे रही हूँ। आप अपनी पसंद से कोई भी शेप दे सकते हैं। अगर कुकी कटर है तो कोई भी शेप उसकी दे सकते हैं, उसमें कई शेप्स आती हैं। ये आपको मार्केट से, बर्तन की दुकान से और ऑनलाइन भी मिल जाएगा। अगर आपके पास नहीं है तो आप अपनी पसंद से हाथ से कोई भी शेप दे सकते हैं। अब एक्स्ट्रा पार्ट है उसको हम निकाल देंगे। अब सभी शेप को हम एक प्लेट में निकाल के रख लेंगे। इधर ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। ऑयल को बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है, पहले हल्का गर्म में ही आपने डालना है। और जब आप सारे अपने ये स्नैक्स डाल लेंगे उसमें, उसके बाद आपने फ्लेम को मीडियम करना है। पहले लो ही रहने दीजिएगा। ज़्यादा गर्म तेल में डालने से ये होता है कि ये एक तो कच्चे रह जाएंगे, अंदर से सिकेंगे नहीं अच्छी तरह, और ऊपर से ये काले हो जाएंगे। इनका जो आगे आप वीडियो में देखेंगे कि इनका कलर कैसा आना चाहिए, वही कलर होना चाहिए अगर आप फ्लेम को लो रखेंगे तो। और जब एक बार डल जाएं सारे तो उसके बाद आप मीडियम रखिएगा। तो ये देखिए ये सिक चुके हैं, आप देख रहे हैं कितना अच्छा कलर आया है। तो फ्लेम का अगर आप ध्यान रखेंगे तो इनका कलर बहुत ही अच्छा आएगा। अब हम इनको निकाल लेंगे और सभी जो स्नैक्स हैं अपने सेक लेंगे। तो ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है। तो आप फ्लेम का ध्यान रखिएगा। तो आटे के स्नैक्स, मीठे स्नैक्स हमारे बनके तैयार हैं। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, खासकर बच्चों को ये बहुत ही पसंद आती है। और फिर इसका टेस्ट कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। आपके फीडबैक का मैं इंतज़ार करूंगी। और वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा।